जैसा कि हमने क्रिकेट का बॉल उठाया ना, आज का गेम प्ले भी हमारा बॉलिंग के आसपास ही होने वाला है। ठीक है, मैं कैमरे की पोजीशन में हूँ ना, हाँ ठीक है। तो आज का जो गेम प्ले होने वाला है वो हमारा VR का बॉलिंग का गेम प्ले है। दुनिया में सबसे ज़्यादा तेज गेंद डालने वाले अगर गेंदबाजों के नाम आप देखते हो तो Shoaib Akhtar, Brett Lee, Mitchell Starc, Jeff Thomson और shaun Tait. अब ये आज के गेम प्ले में कैसे हिस्सा बनेंगे 5 प्लेयर, वो देखना इंटरेस्टिंग होगा। और इसमें ऐसा होगा कि जो बंदा टॉप 1 पे रहेगा वो आगे के राउंड में जाएगा। अब वो राउंड क्या है, कैसा है, वो अभी हम जब गेम की तरफ बढ़ेंगे तब आपको पता लगेगा कि क्या है। तो चलते हैं, समय नहीं बिगाड़ते हैं, VR के गेम प्ले में चलते हैं, वही मजा आएगा असली। तो इस समय स्क्रीन पे आपके देख सकते हैं कि यार हमारा IB cricket चालू हो चुका है। मैं बॉलिंग की स्क्रीन पे आ चुका हूँ। अब इसमें फंडा क्या है ये समझाना बहुत जरूरी है। तो होगा ये कि आज 5 गेंदबाज आज के टूर्नामेंट का हिस्सा होंगे। कैसे हिस्सा होंगे भाई, मैं उनके बॉलिंग एक्शन में गेंदबाजी करूंगा। VR में 6 बॉल मिलेगी हर गेंदबाज को, जो सबसे ज़्यादा पॉइंट लेगा वो नंबर 1 पर होगा। ड्रॉ के सिनेरियो में हम देखेंगे, आपको अगले वीडियोस में बताएंगे क्या है। बट यहाँ से 1 या 2 गेंदबाज, वो भी मैं आपको आगे वाले वीडियोस में बताऊंगा कि आगे के राउंड में जाएंगे। आगे का राउंड क्या होगा, कैसा होगा, मैं वीडियो के सबसे लास्ट हिस्से में बताऊंगा कि कैसे हम अगला राउंड जो बाकी के बॉलर्स हैं उनको कैसे ऐड करेंगे। बट अभी के लिए आपके सामने चैलेंज जो स्क्रीन है कुछ ऐसी है। हम यहाँ पर शुरुआत करने जा रहे हैं। पांचों गेंदबाज हैं जिन्होंने, सिर्फ ये 5 ही हैं जिन्होंने 160 के ऊपर किलोमीटर पर आवर के स्पीड से बॉल डाली है। तो आज ये 5 हमारे गेम प्ले में एक दूसरे को चैलेंज करेंगे। अब इसमें रूल्स क्या होते हैं, जब आप रेडी पे क्लिक करते हैं, ये जो हिस्सा लिखा आ रहा है ना, ये जो हिस्सा बना आ रहा है, इसके जितना सेंटर में रहेगा उतना ज़्यादा फायदा होगा गेंदबाज को। तो पहली 6 बॉल मैं खुद अपने नॉर्मल एक्शन से ट्राई कर रहा हूँ और फिर हम एक एक करके जो बॉलर्स हैं, जो लेजेंड्स हैं, उनको वापसी कराएंगे। तो क्या फंडा है, वो किस तरह का गेम है, वो भी मैं थोड़ा सा प्रैक्टिस हो जाए। तो होता ये कि आपको ग्रिप करनी है गेंद, उसके बाद आपको अपना रनअप लेना है। राइट साइड में आप देख सकते हो एक मीटर लोड हो रहा है, जितना ज़्यादा वो लोड होगा ना उतना ज़्यादा फिर आपको एक्शन लेना है और गेंद को ऐसे फेंक देना है। तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में स्पीड आ रही है, पॉइंट दिखा रहा है टोटल मैंने कितने कलेक्ट किया है वो हम सिर्फ 6 ही काउंट करेंगे। तो अभी पहली जो है एक्शन वो मैं सिर्फ अपना एक्शन से कर रहा हूँ। और हाँ, यहाँ पे स्पीड फंडा नहीं है, असली फंडा जो है वो है बॉलिंग एक्शन का। देखो 3 पॉइंट मिला है, ठीक है। आते हैं अगला एक्शन देखते हैं। और यही वो प्रैक्टिस है जो करते करते मेरे उंगली पे चोट लगी थी। -2 अगर नो बॉल जाती है, इसीलिए मैंने यहाँ पर ये स्पंज लगाया है। थोड़ा सा पीछे जाके अब हम गेंदबाजी करेंगे। काफ़ी आगे रखी इस बार गेंद। अब राइट साइड देख सकते हो कि मेरा जो 5 पॉइंट, ठीक है। 6 3 गेंदें बाकी हैं यहाँ पे, एक नो बॉल था इस कारण से। नहीं, -2 नो बॉल चला जा रहा है। थोड़ा सा मैं इसको सेट करूँगा, ये ध्यान रखना है, अगर नो बॉल होता है तो -2 पॉइंट होंगे, तो वो फिर जिस गेंदबाज के हिस्से में आएगा वो उसका दोषी होगा, ठीक है। Minimum okay, what a ball, what a ball, 30 point. जितने पॉइंट हमने पहले 4 गेंदों में नहीं कमाए ना, उससे ज़्यादा हमने कमा लिए यहाँ पर इस एक शॉट से। Okay, 3 points. Actually no ball एक और बार भी होती है यहाँ पे, जो अगर मिनिमम के नीचे रह जाता है ना तो भी वो नो बॉल होती है, तो ये मेरे से गलती हो रही थी। What a ball. तो मेरा जो नॉर्मल एक्शन था, जो जनरली मैं करता हूँ, जिसमें मेरी आदत है, मैंने 77 पॉइंट बनाए। तो यहाँ पे आ गए हम लोग हमारे पहले गेंदबाजी एक्शन चैलेंज के साथ, जो है हमारे जेफ थॉम्पसन, ऑस्ट्रेलियन लेजेंड। अब भाई देखो, मैं अपनी तरफ से बेस्ट कोशिश करूँगा उनको कॉपी करने की, पर let's see क्या आउटपुट बन के आता है। काफ़ी पुराने ज़माने के प्लेयर है, तो उनका जो एक्शन था कुछ ऐसा था कि वो पता नहीं कैसे ये हाथ ऊपर लेते थे फिर करते थे गेंद। फर्स्ट बॉल 3 पॉइंट्स आए हैं सिर्फ। Let's see, सबसे सबसे डिफिकल्ट एक्शन है इनका, ठीक है। मैं अब फोकस कर रहा हूँ इस पर, नहीं तो बॉल अच्छी लेकिन मिस कर गए हैं। और यहाँ पे सारा फंडा जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हो कि पॉइंट का है। 3 पॉइंट्स नहीं चलेगा भाई। I think this is a 30 point, this is the comeback. तो टोटल 36 पॉइंट हो गए 4 बॉल पे। पुराने जमाने के बॉलर्स का रनअप ही ऐसा था ना कि नो बॉल मत देना, मिस डेड डॉट गेंद। और मैंने भी इनको ज़्यादा, मैंने इनको कभी गेंदबाजी करते हुए नहीं देखा, मतलब लाइव मैच में। जब से मैंने क्रिकेट देखना शुरू किया है ना तब से तो नहीं। 43 पॉइंट, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पहले गेंदबाज जैप थॉम्पसन की रेटिंग आई है 43 6 बॉल्स में। का एक्शन <laughs> पता नहीं, आप लोग कमेंट करके बताना। पेस यहाँ पे लिखा हुआ था 149 I think उनका हाईएस्ट था अभी तक। हमारे अगले जो गेंदबाज है वो है shoaib akhtar भाई, ठीक है। मैं फिर से बता दूं, यहाँ पर जो कंपटीशन हो रहा है वो पॉइंट का है, ना कि स्पीड का। तो पहली गेंद, अब भाई मैं अपने तरफ से जो ये छोटे से जगह पे एक्शन हो पा रहा है ना, मैं लेने की कोशिश कर रहा हूँ। डॉट गेंद, इनका एक्शन I think है सबसे आसान कॉपी करने में, बट I think point लेना बेकार हो रहा है। 2 गेंदें मिस कर दिए। मिडल उड़ाते हुए, बट फायदा नहीं क्योंकि पॉइंट सिर्फ 3 है। 150 पेस कर रहे हैं। नहीं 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 नहीं, मारना होता तो भाई लग जाती है गेंद कीपर को, बट पॉइंट नहीं मिल रहे हैं।
5 बॉलों में सिर्फ 3 पॉइंट shoaib akhtar के नाम इस गेम के अंदर। बर्बाद, पैसे बर्बाद। एटलीस्ट jeff Thomson यहाँ पर आखिरी नंबर पे नहीं है। shoaib akhtar के नाम सिर्फ 3 पॉइंट आए हैं। 150 प्लस का पेस रखा है बट पॉइंट में काफ़ी पीछे। नेक्स्ट आ रहे हैं shaun Tait भाई, ये मेरे बहुत ज़बरदस्त फेवरेट प्लेयर थे। इनका भी एक्शन मैंने काफ़ी कॉपी किया हुआ है यहाँ पे रियल लाइफ में। अब ये एक्शन की थोड़ी सी दिक्कत है, ये भी shoaib akhtar जैसा ही हाल है इनका भी। आप एक्शन देखोगे ना, इन सारे तेज गेंदबाजों के एक्शन काफ़ी हद तक सेम ही है, पर आज के दिन shaun Tait ने 30 पॉइंट ले लिया यहाँ पे। थोड़ा मलिंगा हो गया क्या? <laughs> पॉइंट नहीं मिला है कुछ। और एक बात और यार, तेज गेंदबाज में आपके पास जितना ज़्यादा पेस ना उतना अच्छा, वरना बेकार। एक और डॉट, इस बार है तो काफ़ी आगे, मैं छोड़ता किस पोजीशन पे हूँ वो देखना होगा। वो तीनों स्टंप्स उड़ाते हुए प्लस 20 पॉइंट लेते हुए अभी तक के विनर साबित हुए हैं 50 पॉइंट के साथ। ठीक है, आखिरी गेंद, बाप रे, 80.6 गेंदों में मेरे 77 थे, मुझे भी बीट कर दिया है। I think number 1 या नंबर 2 पे तो ये रहेंगे ही कम से कम। 2 बॉलर्स बाकी हैं और यहाँ पर आएंगे Brett Lee, जिनका एक्शन I think मुझे लगता है सबसे बेस्ट है यहाँ तक के आज के जो गेंदबाज में। बट ये वो जंप मैं नहीं ले सकता यहाँ पे, नहीं तो हो जाएगी बहुत बड़ी दिक्कत। बट पहला ही शॉट आप देख सकते हो, पहली गेंद जो है वो डॉट रहती हुई 0 पॉइंट देके गई है। ठीक है, let's see, 3 सही शॉट भी आ जाए ना 90 पॉइंट हो जाएंगे। बाप रे, 2 डॉट, और पता नहीं क्यों इतना आगे आ रहा है, इनकी किस्मत खराब है। ठीक है, अब आगे आइए, अब काफ़ी ज़्यादा आगे है, गुड लेंथ की स्लॉट में है काफ़ी हद। बेकार बेकार, जिस एक्शन पे लग रहा था मुझे सबसे ज़्यादा चांस है, I think वो इस वक्त का सबसे बेकार एक्शन साबित होता हुआ। 4 के 4 गेंदों पे कोई पॉइंट नहीं। 36 नंबर 2 के साथ jeff Thomson आ गए। 5 बॉल 0 पॉइंट, पीस भी कोई इतना नहीं है खास, 0 पॉइंट, अनबिलीवेबल। टारगेट पे आज कुछ लगा ही नहीं इनका। आ रहे हैं हमारे लास्ट गेंदबाज mitchell starc. अब भाई एक दिक्कत है कि राइटी लेफ्टी कॉम्बिनेशन होगा, अगर लेफ्टी गेंदबाज होगा तो भी मैं राइट हैंड से ही करने वाला हूँ गेंदबाजी, क्योंकि तभी मैं प्रॉपरली फेंक पाऊंगा गेंद को, और लेफ्ट हैंड से तो मेरे को काफ़ी दिक्कतें हो जाएंगी। आप लोग एक बार कमेंट करके जरूर बताना कि मतलब ये बेहतर है, राइट लेफ्टी को भी मैं राइट ही करूँगा, बट कोशिश रियल वाली करूँगा, हाँ नहीं तो लेफ्टी के साथ करने गया मैं राइट ही हूँ तो बहुत दिक्कत हो जाएगी गेम प्ले में। ठीक है, mitchell starc आ चुके हैं, let's see क्या होता है पहली गेंद पे। काफ़ी दौड़ा आ रहे हैं यार ये तो।
डॉट गेंद, जितना जिसमें बाउंसर आता है ना वो उसके लिए टफ होता है। फिर से डॉट, ऑन the paper बहुत अच्छी गेंद है, बट फ़ायदा क्या भाई, मैंने पहले ही कहा था इसीलिए ये सारा खेल पॉइंट का है। पॉइंट आया I think 3 points. Last 3 गेंदों में अगर ये 30-30 ले लेते हैं कहीं तो I think number 1 बन सकते हैं। 20 15, ठीक है, 18 पॉइंट, लास्ट 2 गेंदें, फिर से 15, अरे यार 7 पॉइंट आ रहा है। ठीक है, कम से कम 36 अगर ले लेते हैं पॉइंट तो जेफ थॉमसन को हरा के नंबर 2 हो जाएंगे। बर्बाद, 25 पॉइंट में यहाँ पे रुकते हुए। तो भाई हमारी रैंकिंग यहाँ पे काफ़ी हद तक क्लियर हो चुकी है। तो जो रैंकिंग बन के आया है मैं उसमें टॉप 3 के नाम बताऊंगा। नंबर 1 पे रहे हैं यहाँ पे Shaun Tait, नंबर 2 पे रहे हैं यहाँ पे जेफ थॉमसन और नंबर 3 पे रहे हैं मिचेल Starc. तो ये 3 प्लेयर टॉप 3 रहे हैं हमारे। बाकी का रैंकिंग आप देख सकते हो, तो पॉइंट शुरू करने में भी दिक्कत आ गई है। shoaib akhtar और Brett Lee सबसे फास्टेस्ट है नंबर 1 नंबर 2, वो उल्टा रहा है यहाँ पे रैंकिंग। तो मेरी खुद की अगर बात करते हो तो मेरा खुद का भी रैंकिंग, खुद का भी जो एक्शन है ना वो भी अगर आप देखते हो तो आज 77 पॉइंट लेके गया था। तो काफ़ी स्ट्रगल है यार। और दूसरी बात, जगह भी आप जब नहीं खेलते ना बॉलिंग में ज़्यादा तो दिक्कतें आती हैं। अब सवाल ये आ रहा है कि भाई इसमें वीडियो का मतलब क्या है भाई, तो दिक्कत ये है ना कि ये 2 लोगों को मैं सोच रहा हूँ आगे ले जाऊँ और आने वाले और वीडियो में आपको 5 गेंदबाज दिखेंगे। अब वो आपको नाम देना है कि वो 5 गेंदबाज क्या होंगे। कोशिश ये करनी है कि वो एक कैटेगरी में आते हों। अगर मीडियम पेसर हैं तो ठीक है मीडियम पेसर, फास्टर हैं तो ठीक है फास्टर, हाँ राइट आर्म है तो ठीक है राइट आर्म, अगर एक्शन उनका कुछ यूनिक है तो यूनिक एक्शन, 150 प्लस वाले हैं तो 150 वाले, स्पिनर है लेग स्पिन तो लेग स्पिन। तो वो अब आप लोगों को बताना है 5 गेंदबाजों के नाम जो एक कैटेगरी में आते हो। हम उनका यहाँ पे कोशिश करेंगे कि हम उनको अगले 5 गेंदबाजों में ऐड करें। अभी का वीडियो मैं छोटा ही रख रहा हूँ यार, काफ़ी मतलब फर्स्ट वीडियो था इस तरह का, तो पहला अटेम्प्ट था। VR bowling में ज़्यादा खेल नहीं रहा हूँ, इस कारण से ज़्यादा हिस्सा नहीं दिखा सकता मैं। तो ट्राई कर देंगे अगले वक्त आप लोगों को और बेहतर और रियल एक्शन बनाने का, थोड़ा सा हाथ भी खुल जाए इस एक्शन में तो मज़ा आ जाएगी। लो 10 पॉइंट यहाँ पे आता हुआ है। ध्यान रखिए आप लोग अपना, प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना मत भूलना। 5 गेंदबाजों के नाम जो आपको लगता हो कि बेस्ट है। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो स्ट्रीम में। ध्यान रखिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय बाय, टाटा। कोशिश करता हूँ एक लास्ट गेंद फुल मैक्स डालूँ। हो जा हो जा हो जा हो जा हो जा। कितना हुआ? नहीं हुआ भाई। Bye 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 bye.